नमस्कार दोस्तों, जोहार। दोस्तों, mukhyamantri maiya samman yojana का चौथा किस्त पैसा लगभग सभी परिवार के खाते में आ चुका है, लेकिन दोस्तों अभी तक लाखों परिवार ऐसे हैं, लाखों महिलाएं ऐसे हैं जिनका कि चौथा किस्त पैसा नहीं आया है। साथ ही दोस्तों बहुत सारे महिलाओं का तीसरा किस्त और दूसरा किस्त भी पैसा नहीं आया है। तो दोस्तों किस कारण से आप सभी का पैसा अभी तक नहीं आया है, इसके बारे में हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन जी ने सब कुछ दोस्तों अपने ट्विटर पेज में बताया हुआ है। यहां पर दोस्तों आप लोग देख लीजिए, कल्पना सोरेन ने साफ साफ इसमें सारा कुछ लिखा हुआ है। यहां पर दोस्तों लिखा हुआ है कि jharkhand बनने के बाद पहली बार हेमंत सोरेन जी ने maiya samman yojana लाकर jharkhand की सभी बहनों को सम्मान देने का काम किया है। साथ ही नीचे लिखा है, अब तक हर बहन को एक हज़ार रुपये की चार किस्त मिल चुकी है और अगले महीने से हर बहन को पच्चीस सौ रुपया उनके खाते में पहुंचने वाली है खटाखट। यानी कि दोस्तों इसमें साफ साफ लिखा है कि दोस्तों सभी बहनों के खाते में एक हज़ार रुपया करके चार किस्त मिल चुकी है। लेकिन दोस्तों फिर भी इसमें तो हेमंत सरकार कल्पना सोरेन ने कह दिया है कि चार किस्त मिल चुका है, लेकिन बहुत सारे महिलाओं का पैसा नहीं आया है। तो किस कारण से नहीं आया है? तो दोस्तों देखिए, पैसा आना बिल्कुल ही बंद नहीं हुआ है, ठीक है, आप लोग परेशान मत होइए। पैसा दोस्तों प्रत्येक दिन आ रहा है, लेकिन दोस्तों अभी चुनाव जो था ना, इसीलिए थोड़ा सा धीरे धीरे पैसा आ रहा था, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको प्रूफ भी दिखाता हूँ कि दोस्तों कि फिर से पैसा आना आपका शुरू हो चुका है। यहाँ पर देख लीजिए, एक महिला कमेंट की है कि मेरा शाम सात बजे एक दो तीन चार किस्त आ गया, thank you Hemant Soren. इसके बाद दोस्तों कल्पना सोरेन जी ने जो पच्चीस सौ रुपया सभी महिलाओं के खाते में खटाखट देने वाले हैं, तो दोस्तों वो भी किस दिन से मिलना शुरू होगा उसके बारे में भी यहाँ पर डेट जारी हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों इस पेज को देखिएगा, इसमें सारा कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा है कि अब से पंद्रह दिनों बाद, यानी कि दोस्तों आज आपका लगभग बाईस नवंबर हो चुका है और आज से पंद्रह दिन के बाद देखिएगा तो लगभग पाँच से सात दिसंबर के बीच जो है आप सभी का पच्चीस सौ रुपया आना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और यहां पर भी लिखा है दोस्तों, देख लीजिएगा कि mukhyamantri maiya samman yojana की राशि होगी दोगुनी से ज्यादा, मतलब कि दोस्तों अभी एक हज़ार मिल रहा है, ठीक है, और दोगुनी से ज़्यादा कितना हो गया तो लगभग पच्चीस सौ रुपया जो कि हर महिलाओं के खाते में आने वाले हैं। ये दोस्तों पाँच से सात सितंबर के बीच से आना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर लिखा है कि दिसंबर से हर मैया को पच्चीस सौ का उपहार और हर बहाना को हर साल तीस हजार, यानी कि दोस्तों jharkhand सरकार हेमंत सोरेन जी अगर एक महीने में आपको पच्चीस सौ रुपया देंगे तो दोस्तों पूरे साल भर में जोड़िएगा तो पूरे बारह महीने में आपको तीस हजार मिलने वाले हैं, ठीक है, जो कि दोस्तों हर गरीब परिवार के लिए बहुत बड़ा ये लाभ होने वाला है। क्योंकि दोस्तों अगर साल में तीस हजार मिलेंगे तो आप एक बहुत ही अच्छा खासा बिजनेस भी चला सकते हैं। इसके बारे में हेमंत सोरेन ने भी अपने ट्विटर पेज में कहा है, यहाँ पर देख लीजिए। इसके बाद दोस्तों मैं आपको सारा कुछ बताऊंगा कि हेमंत सोरेन अगर फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे तो दोस्तों आपको क्या-क्या नया नया लाभ मिलने वाले हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो यहाँ पर हेमंत सोरेन ने कहा है, देख लीजिएगा कि धन्यवाद बहन, आपका यह भाई हमेशा आपके मान और सम्मान के लिए खड़ा है। और नीचे लिखा है, धनवार समेत jharkhand की हर मैया के खाते में समान राशि की चौथी किस्त पहुंची है। यानी कि दोस्तों हेमंत सरकार के द्वारा तो पैसा आपके खाते में भेज दिया है, लेकिन सभी महिलाओं के खाते में अभी तक नहीं आ पाया है। कारण क्या है दोस्तों, तो आप लोग समझिएगा, बिल्कुल परेशान मत होना है, ध्यान से समझिए। देखिए दोस्तों, हेमंत सरकार के द्वारा जो पैसा भेजा जाता है वो आपके खाते में नहीं, बल्कि दोस्तों हर महिलाओं के जो ब्लॉक है ना, उस ब्लॉक में पैसा भेजा जाता है, ठीक है। और फिर दोस्तों जो ब्लॉक के बीडीओ सीओ जो भी वहां के कर्मचारी लोग हैं वो लोग आपके खाते में पैसा भेजते हैं, इसलिए दोस्तों थोड़ा सा देर से हो जाता है। हेमंत सरकार के द्वारा तो एक करेक्ट टाइम में पैसा जारी किया जाता है, लेकिन जो ब्लॉक के कर्मचारी लोग आपके खाते में पैसा भेजते हैं तो दोस्तों वही लोग देरी करते हैं, ठीक है। उन लोगों को टाइम नहीं मिल पाता है, जिस कारण से किसी महिलाओं के खाते में आज भेजेंगे तो किसी का कल भेजेंगे, ठीक है। इस प्रकार दोस्तों देरी हो रहा है, लेकिन पैसा सभी के खातों में आ रहा है। हाँ, थोड़ा सा देर से से आ रहा है, लेकिन आ रहा है जरूर, ठीक है। तो आप लोग इंतजार कीजिए, परेशान मत होइए। इसके बाद यहाँ पर लिखा है कि दिसंबर से आप सभी के खाते में पच्चीस सौ रुपये की समान राशि पहुंचनी शुरू हो जाएगी, जो अनवरत चलती रहेगी। मतलब कि दोस्तों jharkhand सरकार का कहना है कि दोस्तों दिसंबर से आपका पच्चीस सौ रुपया आना शुरू हो जाएंगे और अनवरत चलती रहेगी, मतलब लगातार दोस्तों आपको पच्चीस सौ रुपया महीना मिलते रहेगा। बहुत सारे महिला मेरे से पूछती है कि भैया जो है पच्चीस सौ रुपया लगातार मिलते रहेंगे या फिर फिर से एक हज़ार शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों देखिए, हेमंत सोरेन ने जो भी कुछ कहा है अभी तक, तो उन्होंने सब जगह यही बताया है कि पच्चीस सौ रुपया ही आपको लगातार मिलेंगे, ठीक है। तो ये बड़ी खुशखबरी हो सकती है कि jharkhand सरकार हो सके सभी को पच्चीस सौ रुपया लगातार दे, तो ये सभी के लिए खुशखबरी होगा। इसके बाद दोस्तों अगर हेमंत सरकार चुनाव जीत जाते हैं, jharkhand में फिर से मुख्यमंत्री बन जाते हैं, तो क्या क्या यहाँ पर बदलाव करने वाले हैं, कौन कौन से आपका नया योजना आने वाले हैं। maiya samman yojana तो अभी आपको मिल ही रहा है, लेकिन दोस्तों maiya samman yojana के अलावा और कौन कौन सी योजना आपको मिलने वाले हैं, सब कुछ दोस्तों हेमंत सरकार ने लिस्ट जारी कर दिया है। यहाँ पर आप लोग एक एक लिस्ट को देखिए। यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है पहला लिस्ट में कि jharkhand के सहारा इंडिया पीड़ितों को जो आत्महत्या को मजबूर हुए उनके परिवारों को सरकारी स्तर पर आर्थिक सहयोग प्रदान किया जाएगा। निवेशकों की लड़ाई सड़क से लेकर संसद तक मजबूती से लड़ी जाएगी। यानी कि दोस्तों jharkhand के बहुत सारे ऐसे महिला हैं जो दोस्तों जो है सहारा इंडिया में अपना पैसा लगाया हुआ था, ठीक है। लेकिन दोस्तों सहारा इंडिया कंपनी भाग गया था, जिस कारण दोस्तों बहुत सारे परिवार jharkhand में आत्महत्या यानी कि मरने के लिए भी तैयार था। तो उसी के लिए दोस्तों हेमंत सरकार ने कहा है कि मेरे फिर से मुख्यमंत्री बनने के बाद हम लड़ाई लड़ेंगे, जो है सांसद तक लड़ाई लड़ेंगे बहुत ही बढ़िया से, और सभी का पैसा जो भी सहारा इंडिया में पैसा लगाया हुआ है सभी का पैसा वापस करवाएंगे, ठीक है। तो पहला योजना दोस्तों ये हेमंत सरकार ने कह दिया है।
इसके बाद दूसरा योजना यहाँ पर देखिए, रुपये 450 में गैस सिलेंडर होगा उपलब्ध। यानी कि दोस्तों अभी वर्तमान में गैस सिलेंडर का दाम देखिएगा तो लगभग साढ़े आठ सौ, नौ सौ रुपया लेता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों हेमंत सरकार ने कह दिया है कि अगर हम दोबारा jharkhand में मुख्यमंत्री बन जाएंगे तो आप सभी को मात्र 450 में ही गैस सिलेंडर उपलब्ध कराया जाएगा, 450 में ही गैस सिलेंडर दिया जाएगा, ठीक है। जो दोस्तों कितना भी आदमी गरीब रहेगा तो वो दोस्तों जो है दो महीना तीन महीना में एक चार सौ पचास रुपये में एक गैस सिलेंडर बहुत ही आराम से ले सकता है। इसके बाद अगला योजना की बात करेंगे दोस्तों, यहां पर देख लीजिए, हर झारखंडी परिवार को बेहतर स्वास्थ्य की व्यवस्था, यानी कि दोस्तों स्वास्थ्य को लेकर एक नया योजना आ गया है आप सभी का, अबुआ स्वास्थ्य सुरक्षा योजना। इस योजना के अंदर दोस्तों आपको क्या मिलने वाला है तो यहां पर देख लीजिए, 15 लाख तक का मुफ्त इलाज। यहां पर नीचे लिखा है, आर्थिक समस्या को नहीं बनने देंगे बाधा, अबुआ सरकार का वादा। मतलब कि दोस्तों jharkhand में हेमंत सरकार ने एक नया योजना जो है चुनाव से पहले ही लागू किया है, अबुआ स्वास्थ्य सुरक्षा योजना। इस योजना के अंतर्गत दोस्तों आपको 15 लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज मिलने वाला है। यानी कि दोस्तों अगर आपके परिवार में या फिर आपके कोई भी रिलेशन है, ठीक है, हर परिवार को ऐसे मिलने वाले हैं। तो दोस्तों अगर कोई भी परिवार में बीमार पड़ता है, चाहे वो छोटा बीमारी हो या फिर बड़ा बीमारी हो, ठीक है, तो सभी का दोस्तों बिल्कुल फ्री इलाज किया जाएगा 15 लाख रुपए तक का। यानी कि दोस्तों अगर आपके शरीर में 15 लाख रुपए तक का कोई खर्चा है बीमारी से लेकर, तो दोस्तों वो सारा खर्चा हेमंत सरकार करेंगे, आपका एक भी रुपया घर से नहीं लगने वाला है। तो दोस्तों ये योजना बहुत ही जल्द आपका शुरू होने जा रहा है। इसके बाद चौथा योजना का बात करेंगे तो देख लीजिए, 40 लाख झारखंडी को दिया 1000 पेंशन। इसके बाद आगामी समय में होगी पेंशन की राशि 2500। यानी कि दोस्तों maiya samman yojana तो 1000 से डायरेक्ट बढ़ गया है 2500, ये आपको दिसंबर से मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों ये है वृद्धा पेंशन के लिए, जो बूढ़े व्यक्ति हैं जिसको वृद्धा पेंशन मिलता है 1000 रुपया महीना, तो दोस्तों अब बूढ़े व्यक्ति को जो वृद्धा पेंशन मिल रहा है ना, वो भी अब बढ़ गया है और अब दोस्तों आप सभी को 2500 रुपया महीना मिलने वाले हैं वृद्धा पेंशन भी, ठीक है। तो ये बूढ़े व्यक्ति के लिए भी बहुत बड़ा खुशखबरी है। इसके बाद अगली योजना का बात करेंगे, पांचवा योजना यहाँ पर देख लीजिए, 200 यूनिट मुफ्त बिजली से हर घर का बिजली बिल आएगा शून्य। यानी कि दोस्तों जो jharkhand सरकार ने बिजली बिल माफ किया है, ठीक है, सभी को लगभग पता चल चुका है और सभी परिवार का जो भी बिजली बिल आ रहा है वो दोस्तों शून्य हो रहा है, ठीक है, यानी कि शून्य ही आ रहा है, एक भी रुपया बिजली बिल नहीं आ रहा है। इसके बाद नीचे लिखा है, इससे हर घर को ग्यारह सौ रुपये का सीधा लाभ। यानी कि दोस्तों जब jharkhand सरकार बिजली माफ नहीं किया था, ठीक है, तो प्रत्येक महीना दोस्तों लगभग सभी का बिजली बिल जो है एक हज़ार ग्यारह सौ रुपया आ जाता था। लेकिन दोस्तों जब से माफ किया है तो सभी का जो है एक हज़ार ग्यारह सौ महीना बच रहा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर लिखा है, पुराने माफ किए बिल हमेशा रहेंगे माफ, बिजली विभाग का हर केस होगा वापस। यानी कि दोस्तों हेमंत सरकार ने जो इतना इतना पैसा माफ किया है तो हेमंत सरकार के ऊपर केस हो गया था कि आप ये नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए भी दोस्तों हेमंत सरकार लड़कर जो है केस जीत चुके हैं और वो कहा है कि कोई भी मेरे ऊपर केस करेगा फिर भी हम नहीं डरेंगे, ठीक है। जो भी हमको लाभ देना है वो हम jharkhand में देंगे, ठीक है। और ये भी कहा है कि जब तक हेमंत सरकार रहेंगे, यानी कि जब तक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी रहेंगे, तो लगातार दोस्तों आपको 200 यूनिट बिजली फ्री मिलेगा, लगातार आपको बिजली बिल माफी रहेगा, ठीक है। इसके बाद छठा योजना का बात करेंगे, दिसंबर से हर मैया को 2500, साल के पूरे 30,000, यानी कि दोस्तों mukhyamantri maiya samman yojana का पैसा जो है 2500 रुपया शुरू होने जा रहा है दिसंबर से, ये तो लगभग सभी को पता चल चुका है, ठीक है। और दोस्तों अभी jharkhand में एक से एक नया नया योजना आएंगे अगर हेमंत सोरेन फिर से बनते हैं तब, ठीक है। अगर हेमंत सोरेन हार जाएंगे तब दोस्तों बीजेपी का अगर यहाँ पर मुख्यमंत्री बनेंगे तो दोस्तों आपका गोगो दीदी योजना भी शुरू हो जाएंगे, तो उसके बारे में भी मैंने पहले ही बता चुका हूँ। तो इसके लिए दोस्तों मैं आप सभी से कहना चाहूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने परिवार में शेयर कर दीजिए, ताकि दोस्तों आपको और आपके हर परिवार को यह पता चल पाए कि jharkhand में अभी कौन कौन से नया नया योजना आने वाले हैं, ठीक है। तो धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी को आज का जानकारी अच्छा लगा होगा। मिलते हैं आप सभी से एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।